आपकी किस्मत सिर्फ और सिर्फ आपके अपने हाथ में है पूरी तरह से आपके अपने हाथ में है और किसी के हाथ में नहीं है किते लोग मानते हैं इस बात सच है सब मानते हैं सब जूटे तो आप जूट बोल रहे हैं, कहां मानते हैं, अम बाते तो कुछ और करते हैं, उसकी किसमत अच्छी है, मेरी किसमत बुरी है, अरे मेरे साथ ये क्यों हो गया, मेरे साथ में वो क्यों हो गया, ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है, ये चीज बदल क्यों नहीं रही है होता है मैं आपको एक simple सा example देता हूँ दो घर हैं आमने सामने एक है छोटा सा फ्लाट 1BH के middle class family और उसमें बच्चा रहता है दूसरी तरफ उनी फ्लाट्स के सामने एक बहुत बड़ा बंगला है a huge house बहुत बड़ा वहाँ पर एक billionaire का बच्चा रहता है मतलब के अरब पती खरब पती आदमी है उसका बच्चा है तो जब उस सड़क के बीच में खड़े होकर के हम इधर देखते हैं उस बच्चे को और फिर इधर देखते हैं एक तरफ से बच्चा जा रहा है स्कूटर के उपर अपने पापा के साथ में बैठ करके एक तरफ से वह बच्चा जा रहा है बड़ी सी Mercedes में वो भी S क्लास ऐसी वैसी नहीं सामने एक शॉफर है पीछे वह मज़े से बैठा हुआ है और स्कूल जा रहा है अपना स्टाइल में तो सबके मैंड में क्या आएगा एकदम से देखते ही कि हाँ देखो इसकी किसमत कितनी अच्छी है इसकी किसमत कितनी बुरी है अब रियालिटी को देखते हैं ये है हमारी इमाजिनेशन अब रियालिटी क्या है उसको जरा पकड़ते हैं यह जो बच्चा है, बिलेनेर का, उसका जो घर है बड़ा सा, उसमें एक बहुत बड़ी बैलकनी है, वहाँ पर आकर के खड़ा हो जाता है, डेली शाम को, दो-तीन घंटे के लिए, और उस बैलकनी में खड़े हो करके भार बच्चों को खेलते होई देखता है, और वो जो द फूशकर हैन किस्मत अच्छी है, ऐसा दुनिया को लग रहा है वह आपर अपनी बैलकनी में खड़े हो करके उन बच्चों को देख रहे है उसको और जा अलाउ नहीं है विकॉस उत कॉट बजह मॉगेन्स पुटल रिजही नहीया है बहुत सारी बच्छे है कि उनका जो standard है उसके साब से उनको ये suit नहीं करता कि वो बच्चा जा करके ऐसे बच्चों के साथ में खेले नमबर एक नमबर दो security issues है नमबर तीन उसको कहा गया है कि आपको घर में ही रहना है बाहर जाना allowed नहीं है इस तरह की बहुत सारी restrictions है उसके ओपर नहीं दार पानी होता है वगैश過去 के नजर से इक दुनिया को देखने ही कोशिश करो अपनी नदर से नहीं जब बड़े हो जाते है वाल्य में लिए पैसे सब कुछ होता है पैसा आजया पैसा आजया पैसे से क्या लेना देना है सोचो बच्चे की जिन्दगी में सबसे बड़ी चीज क्या है पैसा या खेल खेल और वह उससे चीन लिया गया उसके पापा के पास उसके लिए टाइम नहीं है मम्य अपना किटी पाटी में बसी है फैक्ट है जिसमें कोई डाउट वाली बात यह नहीं है जैसे इसे पैसा आता है लाइस पाटमीयों अपने है अभी चेंज़ फूता चला जाता है शॉपिंग है यह है वो है सोसाइटी है पेज थी पार्टी से पता नहीं क्या-क्या है टाइम कहा है वाई बच्चों के ले तो इस बच्चे के बाद ऑप्शन क्या बचा कि अपने से पचास पचास साल बढ़े आदमियों के साथ में जा करके वो खेलता रहे गर के अंदरी जितना मर्जी बढ़ा हो क्य कृशे बाभार जाना hai मुझे किस पिंजने में कैद कर दिया सोने पिंजना है लेकिन पिंजना तो इना है कैद कर दिया मिरको यह पर लाकर भार नहीं निकलने ते रहे मुझे खेलने नहीं ब्रे यह कि उस पकिए और जो दूसरा बच्च्छा है वो मजे से अपनी जिन्द नहीं है उसके पास खिलोने बहुत है उसके घर में कमरा है जो पूरा पूरा खिलोनों से बढ़ा हुआ है हजारों खिलोने है और मिडल क्लास वाले बच्चे के पास में सिर्फ चार खिलोने है लेकिन उन चार खिलोनों का उस बच्चे में क्रेज है उसमें हजारों खिलोनों में हलका सा ट्विस्स ले करके आते हैं, हलका सा मोड देते हैं इस कहानी, वो जो बच्चा है मिडिल क्लास बैक्राउंड का, वो भी बीच बीच में, पूरे टाइम नहीं, जैसे खेल रहा है, खेलते-खेलते, दो-तीन घंटे के लिए खेला, खेलते-खेलते ठग गया, जा कर बड़े घर में रह रहे हैं, कि हमारा ऐसा घर क्यों नहीं है, हमारे पास ऐसी गाड़ी क्यों नहीं है, मेरे पापा के पास में स्कूटर क्यों है, मर्सिडीज क्यों नहीं है, इतना बड़ा घर क्यों नहीं है, घर के अंदर इतनी बड़ी लॉन क्यों नहीं है, इतने सारे नौकर क्यों नहीं है इतने अच्छे कपड़े क्यों नहीं है इतने सारे टॉइस क्यों नहीं है अब किसकी किसमत अच्छी है किसकी बुरी है पकड़ो इस चीज़ को जहां में जा रहा हूँ ध्यान से देखो ध्यान से देखो दोनों की अच्छी है और दोनों की बुरी है जिस वक्त हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में नहीं है और हम चाहते हैं तो हमारी किस्मत बुरी होती है और जब हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में है उस मुमेंट में हमारी किस्मत अच्छी होती है यह पलपल का खेल है एक किसमत बदल रही है और किस की वजये से बदल रही सकी जड़ क्या है कि हमारे अपने ही डिजायर है हमारे अंदर जो डिजायर चुपे होये वो है सारी कि सारी जड़ तो अगर हमें अपने डिजायर को बदलना आ जाए तो क्या होगा किस्मत बदल जाएगी अब मैं आपको एक रियल लाइफ एक्जामपल देता हूं उसके लिए मुझे एक वोलिंटेर चाहिए है यहाँ पर स्टेज पर जिसका किसी लड़की के साथ यह किसी लड़के के साथ में बहुत सीरियस अफेर चल रहा है और यहाँ पर आ करके वो थ्थोड़ा बट शेयर करें में उनको प्रॉब्लम ना हो कौन आना चाहेगा आप आना चाहेंगे आजो क्या नाम है आपका अगस्टन ओगस्टन ऑगस्टन अगस्टन अच्छा तो आपका लड़की के साथ है अफेर है लड़के के साथ है तो अगस्तिन, कितने टाइम से चल रहा है अपका अफेर? साले तीन साल से तो आप इमाजिन करो, सिर्फ इमाजिन करना है, रियालिटी नहीं है कि कल वह आपको डंप कर देती है ठीक है? इमाजिन करो, दुनिया में कुछ भी हो सकता है तो आपकी अच्छी किसमत होगी या बुरी किसमत होगी? सोच के बोलना यह ऐसा नहों यह वीडियो देखने के बाद नो सच मैं डंप कर दे आप भी बोलोगे जो बोलोगे, मैं कुछ नहीं बोलेगा, बताओ, आराम से सोच लो अगर वो पिसी और के लिए इनको कल डंप कर दे, मतलब के छोड़ दे तो यह इनकी अच्छी किसमत है या बुरी किसमत है, मैं बस इतना सा पूछ रहा हूँ आप लोग मत बोलो आपको कोई डंप नहीं कर रहा है, इनको कर रहा है, इनको बोलने दो आपकी गल्फंड आपर अभी नहीं है ना, मैं बताता हूँ जब वापच जाएंगे तो क्या होगा अगर मुझसे इतनी ही प्रॉब्लम है तो मुझे छोड क्यों नहीं तेटे अच्छे किसमत के भी और रीजन्स बताओ, अच्छी किसमत के भी और बताओ बुरी किसमत के भी, मैं यहाँ पर क्या करना हूँ, देखो ध्यान से देखना, जहां इनका ध्यान गया, पॉजिटिव की तरह किसमत अच्छी हो गई, जहां ध्यान गया, नेगेटिव के ओपर, कि अम मैं क्या करूँगा, साड़े तीन साल से हम साथ में थे, मैं एक दम से उन्दर से जाएंगे, अंदर से तूट जाएंगे, बिखर जाएंगे पूरी तरीके से, देवदास बन जाएंगे, शुरू हो जाएंगे, डेली, लवली, लवली, होता है, होता है लोगों के साथ में, दूसरी एक्स्ट्रीम क्या है, जैसे ही आपने सिच्विशन की negative side क्या है negative क्या है सोचो अराम से सोचो माइक पास लेव एक मिनटे इनको बोले दो इनका बरेक अपका नहीं हो है बोलिये negative side क्या है है हर situation की देखो life में कभी भी हमाइस तोच न मुझे सिर्फ positive देखने है positive देखो negative देखो लेकिन छूज करो positive तो आपने नेगेटिव पॉइंट नहीं बताया भी तक मतलब उनसे अलग उने का कोई नेगेटिव पॉइंट नहीं है अचा कुई चांस ही नहीं है बहुत बढ़िया लेट्स किव अब बिग एंट फर इंट यह जो फंड़ अभी मैंने डिस्कुस किया आप लोगे साथ में कि एक सिचुवेशन की हम नेगेटिव साइट भी देख सकते हैं पॉजिटिव साइट भी इसी सेम फंड़े को आप कहीं पर भी लगा जा जा Hang verse हर इंसान के अंदर इस पूरी दुनिया में कुछ स्थेंट्स होती हैं कुछ व Bean質 वती है क्या कोई एक भी ऐसा इंसान है इस auditorium में या auditorium छोड़ो पूरी दुनिया में जिसके अंदर strengths तो हो weaknesses ना हो तो हर इंसान के अंदर strengths भी है और weaknesses भी है तो जब भी हमारा ध्यान अपनी strengths की तरफ होता है तो हमारी किस्मत अच्छी होती है और जब भी हमारा ध्यान अपनी वेकनेसES की तरफ होता है तो हमारी किस्मत पुरी होती है आसमान में पंची उड़ रहा है जब तक ओड रहा है मज़े से तब तक कोई प्राब्लम नहीं है क्योंकि वो उसका basic nature है उसने मचली को पानी में तैरते हुए देखा और वो मचली बनने की कोशिश कर रहा है उसका मन कर रहा है कि हाई मैं पानी में तैर क्यों नहीं पा रहा मैं इसके जैसा क्यों नहीं हूँ और मचली भी उसको देखकर कि यही सोच रही है मैं उड क्यों नहीं पारी जिस आदमी को देख करके आप सोच रहे हो तिसी पचास साल के आदमी को कि यार क्या लाइफ है बिजनस क्लास में ट्रेवल कर रहा है बढ़िया से बढ़िया गाडियां है इतना बड़ा बिजनस है इतना ये है, इतना वो है, वो पता है क्या सोच रहा है उस समय आपको देख करके, अगर आपकी एज है, बीस-पचिस साल, आप एक स्टूडेंट हो, आपको देख करके वो मनी-मन सोच रहा है, कि काश मेरे सर पे भी ये बाल होते हैं, कि काश मेरे अंदर भी इतनी एनरजी हो जब भी वो ऐसा कुछ सोच रहा है तो उसकी किस्मत खराब है और जैसे उसने ध्यान दिया कि मेरे पास में क्या है बिजनस है तो इस बिजनस को पूरी इमानदारी के साथ करूँ पूरे पैशन के साथ करूँ जो इंप्लॉईस है उनके बारे में सोचू इस दुनिया के बारे में सोचू क्लाइंट्स के बारे में सोचू इस दुनिया में आ करके सिर्फ अपने बारे में सोच करके जाना नहीं है, मरना नहीं है बढ़कि कुछ कॉंट्रिब्यूट करना है कि अगर आप आए हो इस दुनिया में कि बहुत लोग उसे कुछते हैं मकसद क्या है यही मकसद है भाई आप इस दुनिया में आये हो अगर आपने किसी एक भी इंसान की लाइफ थोड़ी सी बेटर बना दी ना थोड़ी सी आपकी वज़े से किसी के फेस पे थोड़ी सी स्माइल आ गई किसी की जिंदगी पे इसके अलावा कुछ नहीं है कितने लोग मैरेड हैं यहां अब देखो कितना असान यहीं समझता कि जहां आपने अपनी वाइफ की बुराइव देखनी शुरू करी बुराइव हैं उसके अंदर है है यह यह नहीं है ऐसे आप हस रहे हो है सब के अंदर है और पता नहीं कितनी है पता नहीं कितनी है जहां आपका ध्यान अपनी वाइफ की बुराइव की तरफ गया आपकी किसमत फूट गई लोग समझ नहीं पारे खेल को लोग समझ नहीं पारे वो पते क्या सोच रहे हैं कि अगर मैं उस सामने वाले बंदे की तारीफ करूँगा या उसकी अच्छाईयों को देखूँगा तो उसमें उसका फाइदा है समझो पारी की से समझो आप उस पे एहसान नहीं कर रहे हैं उसकी अच्छाईयों देख करके आप अपनी किस्मत को अच्छा कर रहे हैं उसकी अच्छाईयों देख करके उसकी अच्छाई देखने से उसकी किस्मत तो बाद में अच्छी होगी पहले आपकी खुद की किसमत अच्छी होगी समझो आपकी जिन्दगी में तो इसी खुशी आएंगी, आपको अच्छा लगेगा आप रिलाक्स हो जाओगे, आपके अंदर से गुस्सा निकल जाएगा आप शान्त हो जाओगे, आप खुशी से unlimited है, अब चॉइस आपकी है, कि कब तक negative देखना है मैं आपको यह नहीं कह रहा है कि आप positive देखो, मैं को नहीं होता हूँ बोलने वाला हूँ, मुझे क्या फर्क पड़ता है मुझे क्या फर्क पड़ता है, आप देखो ना negative देखो, बस मैं आपको reality बता रहा हूँ, reality क्या है कि अगर आपने एक साल तक किसी दूसरे इंसान की negative qualities को देखा किसी situation की negative side को देखा, अपनी weaknesses को देखा, अपने failures को देखते रहे, और उसकी positive side को नहीं देखा, तो जब तक भी आप देखोगे, एक साल तक 2 साल तक, 10 साल तक की आप पूरी की पूरी जिंदगी, तब तक आपकी किस्मत फूटी हुई है बिकार है किस्मत खराब है, अपने अंदर जाग करके देख लेना आपको समझ आ जाएगा और जहां एक सेकिंड लगेगा तो मैं क्यो ना बदलो अपने नजरीय को मैं बदल रहा हूं मैं बदल रहा हूं अपने नजर्य को मैं कोई जानवर नहीँ हो, मैं इंसान हूँ मैं चॉइस ले सकता हूँ दुनिया की कोई ताकत मुझे ही च surrounds करने 감사 से नहीं रोग सकती नजरिये का खेल है अब मुझे बात करते करते हैं एक बड़ा मज़ेदार सा आइडिया आ रहा है कि किस तरह से दुनिया देखती है और किस तरह से मैं देख रहा हूं इस दुनिया को अगर उसको आपको लाइव यहां पर दिखाना हो उसके लिए मुझे दो वॉलेंटेस चा है आप वो 5,000 लेकर कि यह पर यहाँ पर आओगे हम यहां पर एक गेम खेलेंगे अगर आप जीत गए डिया अगर आप जीत गए तो आपको ध्यान से सुलो कि होगा क्या बास मुझे गाली आ निकालो हैं शो मेरा नेराप जीत गए तो आपको 5,000 रुपे का 10,000 लुपे मि तब आप कहने अधाओ कोन आएगा आजओ दो लोग पसदो लोग चगें हैं हैं आपके पास में पाच हज़ार प्रप्राइग जैस दिखाओ अरे वा इनके बास तो बहुत है I think amount बढ़ानी पड़ेगी थोड़ी सी 10,000 कर देते हैं 10,000 का जुआ कौन कहला चाहेगा एक कदो, एक कदो, एक कदो ठीक है, तो अब आप भी लाए हैं 5,000 रुपे देंगे मिर को अच्छा, 10,000 रुपे लगाने को ते रहे हैं या 5,000 जितना आप कहेंगे उतना ही करेंगे आप बोलो, आप तो प्रोफेशनल जुवारी लग रहे हो आप बोले जितना, एक एक लाख रुपे, एक लाख रुपे अपना दिल थाम के बैठिये भाई और बहनों, आपके सामने ही कैसा खेल शुरू होने अला है जा आप से परेले आपने कभी नहीं तेखा होगा यह जमूरा आपको एक ऐसा खेल दिखाएगा ग्या कि तब यह खुष हो जाएगी ने, ने, सिर्फ दो लोग, दो लोग अच्छा आपको भी खेल लोग, चाली सार, जाएगी यह तो लग रहे हैं लोग मुझे कर इंदी आगे हैं तो मुझे सिर्फ दो लोग चाहिए, कौन है वो दो लोग जो यहाँ पर 10-10 अजार लगाने को तयार है तयार हो आप, ठीक है, देओ, 10,000 उपर दो कोई बाद नहीं, लेस्किव एपिगान फर इम और यह मजाख नहीं हो रहा है सच में जो गया सो गया वापिस नहीं आने वाला अच्छा मुझे एक सिक्का चाहिए, किसी के पसमें कॉइन है एक रुपए का या कोई भी ऐसी आगे देख लो जी, यह हेड होता है, यह टेल होता है, खिक है नहीं 10,000 उपर गिनने की जरद तो नहीं है ना, नहीं आप प्रोफेशनल लग रहे हो यह गए मेरी जेम में मेरा मन कर रहा है, लेके बाग जाओं सेशनेशन तो होता रहेगा, बीस से जार में तो आ गए ओके, देखो, खेल सिंपल है हम टॉस करेंगे जो जीता उसके पैसे डबल जो हारा उसके पैसे गए सिंपल है सिंपल है बोलिए अपका टेल शुकर है दोनों ने हैड नहीं मांगा नहीं तो मेरे को आपनी जेब से पैसे देने पाँ तो देख लीजे हेड़ मुबारक हो आप खार गए यह लीजे सर यह आपकी अमान थैंक्यू जी क्या नाम है अपका हरिदास हरिदास, नाम हरिदास और काम जुआ आपका गया नाम वसंत, कैसा लग रहा है आपको यह सब हुआ जो आपके साथ दिन अच्छा हुआ है थोड़ा सा खराब हो गया थोड़ा सा खराब हो गया इस उबीद में मत रहना कि यह पैसे वापिस मिलने वाले हैं यह आपको लग रहा हो कि यह वापिस मिलेंगे क्यों दे तू? अरे पहले ही बात हुए थी भाई लाइफ में मिलता है क्या तुवारा से वापिस आपकी मर्जी आप देना चाहें तो दे दिए वापिस रहेंगे बिल्कुल बिल्कुल मेरी वाइफ के जैसे है वह भी यह करती है एक बार इसके हाथ में पैसे पहुचके देती नहीं है वापिस देती जी थैंक यू सो मच यहां पर आने के लिए थैंक यू अभी अभी आपने यह देखा इसमें किसकी किसमत बेटर लगी आपको इनकी हरीदाश जी की या दूसरे वाले हरीदाश जी की अब इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं खेल को कि अभी एक बार टॉस हुआ और यह 10,000 पर जीते सोचो यहां पर पांच बार टॉस होता और पांचो बार हरीदाश जी जीत जाते और जो दूसरे हैं वो हार जाते तब हम क्या कहते किसकी किसमत अच्छी है किसकी किसमत बुरी है किसकी किसमत बहुत अच्छी है और किसकी किसमत बहुत बुरी है फूटी हुई हरीदाश जी ऐसा ही है जीत गए भाई कुछ किये विना 50,000 रुपर जेब में डाले और निकल लिए और क्या चाहिए ऐसा ही है ये है 99.99999999% लोगों का नजरिया तो आप देखो मेरे नजरिये से कि किसकी किसमत अच्छी है और किसकी किसमत खराब है पांच बार हरिदाश जी जीत गए जुए के अंदर नौन स्टॉप इतनी सारी जंता के सामने इतने सारे लोगों के सामने सोचो उनके दिमाग में जा करके क्या बैठेगा एक सिंपल ती चीज देखी जाए तो उनके दिमाग में एक चीज बैठ जाएगी के मेरी किस्मत अच्छी है इस दिन को वो जिंदगी भर बुला नहीं पाएंगे बुला नहीं पाएंगे बैठ गया और इमके दिमाग में क्या बैठ गया कि जुए में मेरी किस्मत खराब है और अगर आप मेरी नजर से इस दुनिया को देखोगे तो किसमत अच्छी किसकी और खराब किसकी अपता है जो आदमी को ये गलत फेमी हो गई है अब इसको ध्यान से सुनना जिस आदमी को ये गलत फेमी हो गई है कि जुए में मेरी किसमत अच्छी है उससे खराब किस्मत इस पूरी दुनिया में किसी की नहीं है उससे खराब किस्मत इस पूरी दुनिया में किसी की नहीं है भाई आपको लग रहा है क्योंकि आप शॉट टम में देख रहे हैं थोड़ा सा आगे बढ़ो जितने भी गैंबलर्स है इस दुनिया में अलग-अलग तरह की गाम्लिंग करते हैं, बहुत है, कोई सटा लगाता है, कोई कैसीनों में जाकर के गाम्लिंग करता है, कोई ताश खेलता है, कुछ भी करता है, उनकी शुरुवात कहां से हुई, बंदे कैसे हैं लोग, सोचो, दिमाग लगाओ, खेला, जीत गए, दूसरी हमें कोई भी जीत पाया है, यस और नो, तो क्या होगा, उनको लगनी ही लगनी है, जिसके अंदरे गलत फैमी आ गई, ये लालच बढ़ गया, ये किसमत की, गलत फैमी हो गई, कि मेरी किसमत अच्छी है, वो पहस गया, जबकि लॉव प्रोबबिलिटी काम कर रहा है, ये स है, कोई किसमत नहीं है, लॉव प्रोबिलिटी है, इनका पांच बार आया है, इनका भी आ सकता था, इस वो सिंपल लॉव प्रोबिलिटी, कुछ लोगों ये गलत फैमी हो जाती है, कि हमारी किसमत कोई दूर आस्मान में भगवान बैठा हुआ है, वो लिख रहे है, सोचो आपर बैठ करके ये टॉस को देख रहा है, मेरे हाथ को देख रहा है, सिक्के को देख रहा है, और वेट कर रहा है कि कम है सिक्का उछा लूँ, और वो डिसाइड करें कि हैड आना चाहिए, तेल आना चाहिए, सोचो, इस गलत फैमी हो मत रहो कि कोई है, जो आपकी किसमत क फैसला कर रहा है हम खुद ही कर रहे हैं जैसे हमने चूज किया अच्छा हो गया इसी को कर्म बोलते हैं यह चॉइस ही कर्म है जहां आपने अच्छी चॉइस करी अच्छा कर्म किया जहां आपने बुरी चॉइस करी पुरा कर्म कर दिया तो बुरा फल मिलना ही मिलना है और द आज से हजारों साल पहले वेदों में बात कही गई थी और अगर हो सब्चे तो इसको अपने अंदर तक जाने देना इस एक्स्ट्रेमली पाफूफू एक्स्ट्रेमली पाफूफू वो लोग जो सच को एज टेख रहे थे बिना किसी फिल्टर के बिना किसी लेयर के उन्होंने एक छोटी से लाइन बोली थी यथा दृष्टी तथा शृष्टी यथा दृष्टी तथा इसका मतलब क्या है जैसी आपकी नज़र है वैसी ही ये दुनिया है जिस नजरिये से आप इस दुनिया को देख रहे हो ये दुनिया वैसी ही आपको नजर नहीं आ रही है ये दुनिया वैसी ही है आपके लिए आपके पड़ोसी के लिए कुछ और हो सकती है मेरे लिए कुछ और हो सकती है लेकिन आपके लिए सच यही है कि आपकी दुनिया भाई ऐसी ही है तो सोलूशन क्या है absolutely simple बहुत असान है करना क्या है अपने नजरिये को बदलना है कि अगर बाहर इस दुनिया को बदलना चाहते हो जिसको आप कभी नहीं बदल सकते तो उसका option क्या है अपने नजरिये को बदल दिया बाहर कुछ ना बदल करके अपने आपको अंदर से बदल दिया दुनिया बदल गई हमको अपने नजरिये को बदलना है नजरिया क्या है आपके beliefs है आपकी आदते है बाते सुन ली बहुत अच्छी लग रही है सुनने में लेकिन आदते नहीं बदली तो दुनिया कैसे बदलेगी आपकी जो दुनिया है वो कैसे बदलेगी पॉसिबल ही नहीं है तो अब हमको जड़ तक जाना है कि ये नजरिया हमारा बना कैसे जब हमको ये समझ आएगा तभी तो हमको समझ आएगा कि इसको बदलना कैसे है दो खिड़किया है जहां से नजरिया बन रहा है आखे और कान जो भी कुछ आज तक आपने सीखा है समझा है वो और कहां से सीखा देख करके और सुन करके जो भी हम देखते हैं जो भी हम सुनते हैं अब हम चाहे या ना चाहे उससे related thoughts हमारे mind में गुमने लग जाते हैं आप चाहो भी तो उसको रोक नहीं सकते न्यूस चैनल पे जा करके आपने को एक न्यूस देखी जिसकी बात हो रही है चारो तरफ आपने अख़वार में जा करके पढ़ा उस न्यूस चैनल में जा करके देखा और सुना अब नहीं भी चाहोगे तो अगले तीन दिन तक चार दिन तक, दस दिन तक उसी से related thoughts आपके mind में गुमने लग जाएंगे होता है नहीं होता है तो हमारा control है कहां पर thoughts पर नहीं है ये बात समझ आती है actions पर भी नहीं है ये भी बात समझ आती है तो कि act करने से पहले आपको सोचना पड़ता है जैसा सोचोगे वैसा ही act करोगे कुछ देर के लिए pretend कर सकते हो फिर वापिस अपने zone में चले जाओगे comfort zone में, अपने basic nature में तो thoughts पर भी हमारा control नहीं है actions पर भी हमारा control नहीं है लेकिन इन दोनों चीज़ों को बदलना भी ज़रूरी है क्योंकि इसके बिना बदले काम भी नहीं चलने वाला तो क्या करें? input को बदल दो अब तक आपने कुछ गलत देखा है कुछ गलत सुना है जिसकी वज़े से आपने कुछ गलत बोला है और कुछ गलत किया है कुछ गलत सोचा है तो अगर आपने कुछ गलत ना देख करके कुछ गलत ना सुन करके कुछ अच्छा देखना शुरू कर दिया और कुछ अच्छा सुनना शुरू कर दिया तो क्या होगा आप नहीं भी चाहोगे तो आपके mind में उसी से related thoughts आएंगे आप नहीं भी चाहोगे तो आपके mind में वैसे ही thoughts आएंगे और जैसे thoughts आ रहे होंगे वैसी ही आप बाते कर रहे हो वैसे ही actions चल रहे हो बागे, अब तक बैने जो कुछ भी कहा आज के इस सैशन में, जो कुछ भी, अगर उसको Sixed करना हो, तो वो क्या है, बहुत सिंकल है… अच्छा देखना है, अच्छा सुनना है, जिससे कि आप कुछ अच्छा बोल सको, और कुछ अच्छा कर सको, जिससे कि आप कुछ अच्छ पन्सको! पन्सको!